Hey guys, subscribe and click on the bell icon to get more amazing content from IH&T. Namaskar, welcome to Slip Stories with me Cheshree Khatri. आज के इस पॉड़कास्ट में मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और बहुत ही मज़िदार कहानी. आज की हमारी कहानी है, ब्राम्वन, बकरी और तीन ठककी. कहीं किसी गाउ में एक ब्राम्वन रहता था. उसका वेवार अच्छा होनी की वज़े से लोग उसे अपने घर बुलाते और दान दिया करते थे. एक दिन उन्हें एक सेट जी का आमंतरन मिला. ब्राम्वन सेट जी के निमंतरन में गए और जब वे वापस लोट रहे थे, तब सेट जी ने उसे दान में एक बकरी दी, ताकि वहाँ उस बकरी का दूद पी सके. इसके बाद ब्राम्वन ने बकरी को अपने कंदे पर लटकाया और वहाँ से चला गया. जब ब्राम्वन बकरी को अपने कंदे पर रख कर लोट रहा था, तब ती ठग लोगों की नजर उन पर पड़ी. उन्होंने एक शड़यंत्र बनाया, जिससे कि वे उस ब्राम्वन से बकरी को ले सके. वे तीनों ठग दूर दूर जाकर खड़े हो गए. ब्राम्वन अपने कंदे पर बकरी को रख कर आगे बढ़ी रहा था, कि तब ही पहला ठग उसे देख कर जोर जोर से हसने लगा. ऐसे में ब्राम्वन ने उससे पूछा, क्या बात है, तुम मुझे देख कर क्यों हस रहे हो? ब्राम्वन के प्रश्ण पूछने पर ठग ने जवाब दिया, ब्राम्वन महाराज जी मुझे माफ करना, लिकिन मैंने पहली बार ऐसा देखा है, कि कोई ब्राम्वन एक कदे को अपने कंदे पर उठा कर ले जा रहा है. यह करकर वह ठग फिर हसने लगा, ब्राम्वन ने उसकी बात पर जान नहीं दिया, और वह वहाँ से आगे चला गया, चलते चलते रास्ते में ब्राम्वन को दूसरा ठग मिल गया, दूसरे ठग ने उनसे पूछा, क्या बात है ब्राम्वन महाराज जी, आपके इस गदे को चोट लेगी है क्या, जो आप इसे अपने कंदे पे ले जा रहे हो, यह सुनकर ब्राम्वन बहुत ही गुस्सा हो गया, और उसने बोला, तुम्हें दिखता नहीं है क्या, यह कोई गदा नहीं है, यह एक बकरी है, और मुझे यह दान में मिली है, इसलिए मैं इसे अपने क चंदे पर उठा कर ले जा रहा हूँ, यह सुनकर ठग ने कहा, मुझे माफ करना, लेकिन शायद आपको किसी ने ठग लिया है, यह बकरी नहीं, गदा है महाराज, यह सुनकर महाराज सोचने लगा, कि पहले वाला व्यक्ति भी इसे गदा कह रहा था, और यह भी इसे गदा काही कह रहा है, आखे लोगों को हुआ क्या है, यह सोचते सोचते वह आगे चला गया, चलते चलते उसे रास्ते में तीसरा ठग भी मिल गया, तीसरे ठग ने उनसे कहा, ब्रामन देवता, आप इतने तकलिफ क्यों उठा रहे हैं, लाइए, इसे मुझे दे दीजिए, मैं इसे आपके घर तक छोड़ाऊंगा, ब्रामन के लिए कारे करना तो पुन्य का काम है, इससे मुझे भी आशिरवाद मिल जाएगा, उस व्यक्ति की यह बात सुनकर ब्रामन खुश हो गया, और उसने बोला, बहुत बहुत अन्यवाद, तुमें एक भले इंसान लगते हो, फिर उसने वहाँ बकरी ठग को दे दी, वे दोनों एक साथ चलने लगे, कुछ दूरी तक चलने के बाद, उस ठग ने ब्रामन से पूछा, वैसे आप इस गदे को कहा ले जा रहे है, यहाँ सुनते ही ब्रामन माराज ने उससे कहा, यहाँ गदा नहीं बकरी है, बकरी, उस इसी ने आपके साथ चल किया है, यहाँ कोई बकरी नहीं, बलकि घदा है, यहाँ सुनते ही ब्रामन ने ठग से बोला, मैं तुमें यहाँ गदा दान में देता हूँ, तुम इसे ले जाओ, यहाँ सुनते ही ठग अंदर ही अंदर खुश हो गया, क्योंकि उसकी तरकिप काम कर गई थी, इसके बाद वे तीनों ठग बकरी को ले गए और बाजार में जाके बेच दिया, और काफी अच्छे पैसे कमा लिये, आज की हमारी स्टोरी का मोरल ये है, कि किसी भी जूट को बार बार तोहराने से लोग उसे सच मानने लगते हैं, इसलिए हमें हर वक्त अपन दिमाग का इस्तमाल करना चाहिए और फैसला लेना चाहिए, सच और जूट की परक करना इतना भी मुश्किल नहीं होता, हाँ, थोड़ा प्रहतना जरूर करना पड़ता है, आज की हमारी ये स्टोरी आपको कैसी लगी, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, मिलते हैं अगले पॉड़कास्ट में, तब तक के लिए, स्लिप फैल, लिव बैटर